नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा के लिए आवेदन शुरू। राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा के लिए आवेदन जमा करने की प्रक्रिया सोमवार से शुरू हो गई है। बता दें, आवेदन 28 नवंबर तक ऑनलाइन जमा लिए जाएंगे। जैक ने परीक्षा तिथि की भी घोषणा कर दी है। परीक्षा दो चरण में ली जाएगी। प्रथम चरण की परीक्षा जैक व दूसरे चरण की परीक्षा एनसीईआरटी द्वारा ली जाएगी। बता दें, सफल विद्यार्थी को ग्यारहवीं व बारहवीं के लिए प्रति माह बारह सौ पचास रुपये और स्नातक व स्नातकोत्तर के लिए प्रति माह दो हज़ार रुपये छात्रवृत्ति दी जाएगी। परीक्षा में शामिल होने के लिए अनिवार्य है कि विद्यार्थी झारखंड के मान्यता प्राप्त विद्यालय में कक्षा दस में अध्ययनरत हो। बता दें, परीक्षा के संबंध में विस्तृत जानकारी के लिए जैक की वेबसाइट www.jac.jharkhand.gov.in पर संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा टोल फ्री नंबर चौहत्तर पचासी जीरो तिरानवे चार सौ उनचालीस पर भी संपर्क किया जा सकता है। झारखंड में चौदह और पंद्रह नवंबर को बारिश। आगामी चौदह पंद्रह नवंबर को रांची समेत कई इलाकों में मेघ गर्जन के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार इसका असर मध्य झारखंड के रांची के अलावा बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, दक्षिणी भाग के पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां में रहेगा। वहीं दूसरी ओर 10 नवंबर को रांची का मौसम शुष्क रहा है। बता दें, आसमान साफ रहा। इस अवधि में रांची का अधिकतम तापमान 27 और न्यूनतम 14 डिग्री सेल्सियस तक रहा। विभाग के अनुसार अगले चार दिनों में रात में तापमान में धीरे धीरे तीन से चार डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी भी हो सकती है। मंगलवार को रांची का अधिकतम तापमान 26 और न्यूनतम 13 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। पंद्रह नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाएगी सरकार। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के तौर पर मनाया जाएगा। यह दिवस जनजातीय नायकों को और उनके योगदान को याद करने का बेहद ही अनूठा प्रयास है। बता दें, जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने बुधवार को बताया कि मंत्रालय के प्रस्ताव को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हुई कैबिनेट से पारित कर दिया गया है। खूंटी के सांसद और केंद्र में जनजातीय मामलों के मंत्री श्री मुंडा ने कहा कि भारत के स्वतंत्रता संग्राम में जनजातीय समुदाय का उल्लेखनीय योगदान रहा है। आगामी 15 से 22 नवंबर तक आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत पूरे देश में जनजातीय महोत्सव मनाया जाएगा। रांची में एक ही रात नौ घरों में चोरी। राजधानी रांची में चोरों ने एक रात में सरकारी क्वार्टर समेत नौ घरों में चोरी की वारदात को अंजाम देकर रांची पुलिस को खुली चुनौती दे डाली है। बता दें, जैप वन के हवलदार विजय लामा के डोरंडा भवानीपुर स्थित सरकारी क्वार्टर में चोरों ने चोरी करने के बाद उसमें आग भी लगा दी है।
इन घरों में चोरों ने घटना को तब अंजाम दिया जब मालिक अपने घरों को बंद कर छठ करने के लिए गए हुए थे। बताया जा रहा है कि नौ घरों में तकरीबन 50 लाख रुपए की चोरों ने चोरी कर ली है। छठ पर रांची में बिके पाँच करोड़ के फल। बाजार में छठ पूजा को लेकर मंगलवार को भारी भीड़ रही। बता दें, खरना के साथ बाजार में अर्घ की तैयारी शुरू हो गई। व्रतियों के लिए मंगलवार को सुबह तीन बजे से हरमू की फल मंडी खोल दी गई। बता दें, पाँच नवंबर से अभी तक रांची में 40 ट्रक सेब की आवक हुई। वहीं 28 ट्रक केला रांची के बाजार में पहुंचा। मंडी के व्यापारियों के अनुसार पाँच से नौ नवंबर तक रांची की फल मंडी में करीब पाँच करोड़ रुपए का कारोबार हुआ है। रांची से फल खूंटी, खलारी, अनगड़ा, कांके, पिठोरिया, नगड़ी, बेड़ो सहित आसपास के बाजारों में फल भेजा गया है। तेज रफ्तार बस सड़क किनारे खड़े ट्रक को मारी टक्कर, पचहत्तर तीर्थयात्री घायल। झारखंड के हजारीबाग जिले में तेज रफ्तार बस सड़क किनारे खड़े ट्रक से जाकर टकराई। यह टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि बस के परखच्चे उड़ गए। बता दें, इस दुर्घटना में पश्चिम बंगाल के लगभग पचहत्तर तीर्थयात्री घायल हो गए हैं। इनमें से नौ लोगों की हालत गंभीर है। पुलिस ने बुधवार को इस बात की जानकारी दी। पुलिस ने बताया कि दुर्घटना चौपारण थाना क्षेत्र के राष्ट्रीय राजमार्ग दो पर दनुआ भनुआ घाट पर हुई है। धनबाद में डायरिया का कहर, तीन दर्जन अस्पताल में भर्ती। झारखंड के धनबाद जिले में डायरिया का प्रकोप फैलता ही जा रहा है। हालात चिंताजनक स्थिति में पहुंच चुके हैं। डायरिया से ग्रसित तीन दर्जन से अधिक लोगों को निजी अस्पतालों में भर्ती कराया गया है, जबकि जिला स्वास्थ्य विभाग ने 150 लोगों को डायरिया की खुराक दी है। बता दें, स्वास्थ्य विभाग की टीम ने प्रभावित क्षेत्रों का दौरा करने की भी बात कही है। डायरिया के फैलते प्रकोप से इलाके में दहशत का माहौल है। स्वास्थ्य विभाग भी लगातार बढ़ते मरीजों को देखकर सकते में है। झारखंड में खुलेंगे एक हज़ार कृषि उपकरण बैंक। झारखंड के किसानों को खेती की आधुनिक तकनीकी से जोड़ने के लिए राज्य सरकार ने एक हज़ार कृषि उपकरण बैंक खोलने की योजना बनाई है। जरूरतमंद किसान इन बैंकों से मामूली किराए पर खेती के उपकरण ले सकेंगे। बता दें, इस पूरी योजना पर 250 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। राज्य के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग ने इस योजना का प्रारूप तैयार कर लिया है। आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि कृषि उपकरण बैंक के संचालन का जिम्मा प्रखंडों, अंचलों में कार्यरत कृषि सहकारी समितियों को दिया जाएगा। गढ़वा में 12 नवंबर तक 103 पंचायतों में चलेगा वैक्सीनेशन का मेगा ड्राइव। गढ़वा जिले की 103 पंचायतों में कोविड वैक्सीनेशन का मेगा ड्राइव अब 12 नवंबर तक चलेगा। छठ व्रतियों को छोड़कर अन्य सभी वंचित योग्य लोगों को वैक्सीन लगेगी। बताते चले कि 7 नवंबर से तीन दिनों के लिए मेगा ड्राइव चलाया गया था।
इसके तहत जिले के गढ़वा, मझिआंव, भवनाथपुर, श्री बंशीधर नगर, धुरकी, मेराल, रंका व भंडरिया प्रखंडों के 103 पंचायतों में घर घर दस्तक अभियान चलाकर वैक्सीनेशन किया गया। झारखंड में ओपन यूनिवर्सिटी खुलने का रास्ता साफ। झारखंड ओपन यूनिवर्सिटी खोलने का मार्ग प्रशस्त हो गया है। राज्यपाल सह कुलाधिपति रमेश बैस ने यूनिवर्सिटी खोलने के लिए राज्य सरकार द्वारा भेजे गए एक्ट पर अपनी मंजूरी दे दी है। अब उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग के प्रस्ताव पर राज्यपाल द्वारा शीघ्र ही ओएसडी की नियुक्ति की जाएगी। उसके बाद मान्यता के लिए यूजीसी को प्रस्ताव भेजा जाएगा। मान्यता मिलते ही बीवी में दो सत्र यानी पहला सत्र जनवरी व दूसरा सत्र जुलाई से शुरू किया जाएगा। झारखंड के अधिवक्ता को पुलिस द्वारा उठा ले जाने के मामले में हाईकोर्ट गंभीर। अधिवक्ता व राज्य सरकार के अपर लोक अभियोजक रजनीश वर्धन को पटना पुलिस बिना सूचना दिए अपने साथ ले गई थी। इस मामले में दायर हैबियस कार्पस याचिका पर मंगलवार को सुनवाई करते हुए झारखंड हाई कोर्ट ने कड़ी टिप्पणी की है। मामले को गंभीरता से लेते हुए जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ ने मौखिक रूप से कहा, पुलिस बिना प्रक्रिया का पालन किए किस आधार पर अधिवक्ता को अपने साथ ले गई, यह जबरदस्ती का मामला प्रतीत होता है। यह न सिर्फ अधिवक्ता बल्कि आम लोगों से जुड़ा गंभीर मामला है। झारखंड के चार इंजीनियरिंग व आठ पॉलिटेक्निक कॉलेजों में नहीं ले सकेंगे दाखिला। झारखंड में चार नए इंजीनियरिंग कॉलेज और आठ पॉलिटेक्निक कॉलेज में सत्र 2021-22 से नामांकन नहीं हो सकेगा। बता दें, उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग द्वारा झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद को अब तक काउंसलिंग व नामांकन शुरू करने व सीट से संबंधित सूची नहीं भेजी जा सकी है। इसका प्रमुख कारण इन कॉलेजों के संचालन को लेकर अब तक ठोस निर्णय नहीं लिया जा सका है। सरायकेला में जंगली हाथियों के झुंड ने मचाया उत्पात। सरायकेला खरसावां जिला के नीमडीह थाना अंतर्गत बाना गांव में बीते रात करीब 26 जंगली हाथियों का झुंड ने जमकर उत्पात मचाया। हाथियों के झुंड ने किसान के खेत में लगे कई एकड़ के एकड़ धान को अपना निवाला बनाते हुए रौंद कर पूरी तरह नहस तहस कर दिया। इसके बाद देर रात किसान अपनी पके हुए धान के फसल को लेकर पटाखा मसाल लेकर हाथियों का झुंड को भगाने निकल पड़े। बता दें, ग्रामीण किसानों द्वारा पटाखे फोड़े जाने के बाद हाथियों का झुंड धान खेत से कुछ दूर भागा। हजारीबाग के सुदूरवर्ती क्षेत्रों में घर घर टीकाकरण अभियान ग्यारह से। वैश्विक महामारी कोविड 19 के प्रसार के प्रभावी रोकथाम के लिए हजारीबाग प्रशासन जिले के सुदूरवर्ती क्षेत्रों के केंद्रों पर 11 से 14 नवंबर तक घर घर टीकाकरण का व्यापक अभियान चलाएगा।
स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग के निर्देश पर टीका एक्सप्रेस के माध्यम से चलने वाले इस अभियान में हजारीबाग जिले के दूरदराज क्षेत्रों में स्थित विभिन्न टीकाकरण केंद्रों पर यह कार्य व्यापक पैमाने पर सुचारू रूप से क्रियान्वित किया जाएगा। रिम्स में जल्द शुरू होगा किडनी प्रत्यारोपण। झारखंड राज्य के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में देश का बारहवां state organ and tissue transplant organisation का केंद्र खोला गया है। रिम्स में अब अंग प्रत्यारोपण की शुरुआत हो गई है। किडनी प्रत्यारोपण के लिए सर्जरी टीम का चयन किया जा रहा है। इसके लिए विशेषज्ञों की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। साथ ही ओपीडी की शुरुआत कर दी गई है, जहां नेफ्रोलॉजी के डॉक्टर फिलहाल किडनी से संबंधित मरीजों को देख रहे हैं। लुगुबुरु घंटाबाड़ी घोटोमगाड़ में इस वर्ष भी सम्मेलन व मेला नहीं। संथालियों की संस्कृति व परंपरा के उद्गम स्थल लुगुबुरु घंटाबाड़ी धोरोमगाढ़ में इस वर्ष भी कार्तिक पूर्णिमा पर सम्मेलन व मेला आयोजित नहीं होगा। बता दें, पुनाय थान में सिर्फ समिति के द्वारा पूजा की जाएगी। बुधवार को श्यामगली गेस्ट हाउस टीटीपीएस लालपनिया में बेरमो अनुमंडल प्रशासन व समिति की बैठक में एसडीओ अनंत कुमार ने कहा कि कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है, इसलिए पिछले साल के गाइडलाइन को ही अभी जारी रखा जाएगा। छुटनी देवी को राष्ट्रपति ने पद्मश्री से किया सम्मानित। झारखंड में डायन बिसाही के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने वाली छुटनी देवी को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने मंगलवार को पद्मश्री से सम्मानित किया। बता दें, दिल्ली में आयोजित कार्यक्रम में सरायकेला खरसावां जिले के गम्हरिया प्रखंड की रहने वाली छुटनी देवी को वर्ष 2021 के लिए पद्मश्री से नवाजा गया। मनरेगा श्रमिकों को रोजगार के साथ बीमा। झारखंड में मनरेगा श्रमिकों को अब रोजगार के साथ साथ बीमा और पेंशन योजना का भी लाभ मिलेगा। इस संदर्भ में ग्रामीण विकास सचिव मनीष रंजन ने सभी जिलों के उप विकास आयुक्तों को पत्र के माध्यम से दिशा निर्देश जारी किया है। बता दें, प्रेषित पत्र में सचिव ने स्पष्ट कहा है कि मनरेगा मजदूरों और उनके परिवारों को आर्थिक रूप से सुदृढ़ करने के लिए उन्हें केंद्र सरकार की पेंशन तथा बीमा योजना से जोड़ने के लिए अभियान चलाया जाए। देश भर के 8000 ट्रेनों से हटेगा स्पेशल टैग। देश भर में 8000 ट्रेनों से स्पेशल ट्रेन का टैग हटाया जाएगा। बता दें, रांची रेल मंडल अंतर्गत विभिन्न स्टेशनों से 55 जोड़ी ट्रेनों का परिचालन हो रहा है। इनमें से 44 ट्रेनों पर स्पेशल का टैग लगाया गया है, यानी यात्रियों के सामान दूरी और पिछले बार की तुलना सुविधा कम होने के बावजूद उनसे तीस फीसद अधिक किराया वसूला जा रहा है। लेकिन रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने अगले दो माह में ट्रेनों से स्पेशल टैग को हटाने का बयान आम यात्रियों के लिए राहत भरी खबर है।
अभ्यर्थी धरना स्थल पर ही मना रहे छठ। सीधी नियुक्ति के छह अनुशंसित अनिवार्य विषयों के अभ्यर्थी दीपावली के बाद अब छठ भी धरना स्थल पर ही मना रहे हैं। बता दें, राज्य के ग्यारह गैर अनुसूचित जिलों के हाई स्कूल सफल 25 प्रतिशत सीटों पर सीधी नियुक्ति के अभ्यर्थियों का प्रोजेक्ट भवन के समक्ष 22 दिन से धरना लगातार जारी है। धरने पर बैठे कुछ शिक्षकों ने छठ व्रत रखा है। बता दें, धरना स्थल पर ही उन्होंने पूजा की व्यवस्था की है। उनका कहना है कि सरकार जब तक उनकी मांग नहीं मानती तब तक धरना जारी रहेगा। झारखंड में मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का रीजनल सेंटर खोलने का सपना टूटता दिख रहा है। बता दें, रीजनल सेंटर की स्थापना के लिए झारखंड में अब तक जमीन नहीं मिल पाई है। वर्ष 2008 से यूनिवर्सिटी के लिए जमीन की खोज हो रही है। उर्दू विषय से उच्च शिक्षा प्राप्त करने को इच्छुक झारखंडी नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के लाभ से वंचित हो रहे हैं। पिछले लगभग तेरह वर्षों से उर्दू यूनिवर्सिटी को जमीन देने के लिए जलेबी की तरह फाइलें घुमाई जा रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.